वेलकम टो एसपांडर यूट्यूब चैनल आज की क्लास में मैं आप लोगों को क्लास 10th मैथ 2012 की कोशन प्रैक्टिस करा रहा हूं इसके पहले मैं क्लास 10th मैथ 2012 के जो बिहार बोट की कोशन पूछी गई थी उसका आपजेक्टिव मैं पेछले वीडियो क्लास में मैं अपलो लिए करा रहा हूं क्या कोशन ध्याँ दीजीगा कोशन कर आठारें तेरह कव क$' came कै कि मादिका रहे करने तो सबसे पहले मैं बता देता हूं मादिकाइन क्याद करने के तेरे के बाद छोटा क्या है ? 16 ञटँए यानि का मान तो यहां पर देखें टीन निकल गया तो यह रावर चो गया अब देखें कैसे बनाएंगे तो एक बटे दो यहां देजीगा फिर क्या एनवाटेटटू हुस्ट kामान क्या निकला दिन तो यह तीन वाँ पध होगा क्या हो जाएगा तीनवा पद हो जाएगा जोड फिर देखे एनवाटे टू पलस वन है यहां पर क्या हो जागा है तो अब दिखिए बावु ध्यान दीजेगा तो एक वटे दो यह क्या है एक वटे दो कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए अज़के तीनवा पद तो गिलिए इसमें तीनवा पद क्या है शत्रह यानी शत्रह हो गिए तो आप दिखिएगा सथ्रह और सोले को जोड दिजी इन ही-ब्र दो उन्हां शत्रहम और स्कौरा गोंगे 30 हो जाएगा जد attitude तो 33 इसको दूसरे भाग दीजी तो 16.5 आता माध्य का बराबर जो हो गई यानि माध्य का जो निकला माध्य का बराबर 16.5 एंसर तो समझ में आई आप लोगों को बताएं माध्य का बराबर क्या होगे 16.5 बहुत इंपोर्टन कोश्चन है दिखिए 22 नमबर का कोश्चन क्या करायँ 210 10 स्क्वाइर 45 डिग्री प्लस कॉस स्क्वाइर 30 डिग्री माइनस 7 स्क्वाइर 60 डिग्री का मान निकालें तो दिखिए 2 इन 2 क्या है 10 स्क्वाइर 45 डिग्री तो 10 45 डिग्री का मान क्या होता है एक होता है तो इसलिए इसको एक का स्क्वाइर कर दिये फिर दिखिए को स्क्वार 30 दिए को सूँ स्क्वार 35 होता है 2014 4 Questo का स्वार 30 स्वार स्वाराgel माइनस क्या स्वार साइन स्वार डिगरी है तो साइनस्द 53 अब इसको तो क्या हो जाएगा all square क्योंकि यहाँ पर होल इस्क्वाइर है समझ में आ रही होगी आप लोगों को अब देखेंगा तो दो एक का इस्क्वाइर तो एक ही होगा ना तो एक गुना तो तिलिए इसका एंसर क्या होगा तो समझ में आई आप लोगों को चलिए चैने के 23 नमर का कोश्चन करंगे बिंदू चार पाँच तथा मैनस 30 के बीच की दूरी ग्याद करें देखे माल लिजी कि बिंदू A और ये बिंदू भी है यहां से यहां का जो नियामा का है 4 5 और यहां का नियामा क्या माल लिए मैनस 3 दू माल लिए ठीक नब इन दोनों के बीज की दूरी तो दूरी के सुत्र से हम जानते है है रूट अंडर एक्स्टू मैनस ऐक्स का हिए स्कॉर पलस राइ टू ़्युकर थो अब यहां देखे बाऑ प्रू रूट अंडर एक्स्टू का माल कितना है कि मांने स्थ दूion 1 का value क्या है 5, तो 5 का all square, अब यहाँ देखिएगा सभी students, कोई problem तो नहीं हो रही है, अब यहाँ देखा जाए, minus 3 और minus 4, क्या हो गया, minus 7 का all square हो गया, plus, 2 में से 5 गटेगा, क्या बचेगा, minus 3 का all square, तो अब यहाँ देखा जाए, ध्यान दिजेगा, 7, अब दिखिए, ध्यान दिजेगा सभी students, 7, minus 7 का इसकर, minus 7 कुना minus 7, क्या हो गया, उन्चास हो जाएगा, क्योंकि सत्ते उन्चास, देखिए, पलस है बीच में, तो पलस दे दिए, minus 3 कुना minus 3, तो minus minus पलस हो जाएगा, तो इसलिए, रूट अंडर, उन्चास से, और नो जोड़ेंगे, क्या जोगा, अंठावन, तो अर्थात, इसकी जो दूई होगी, रूट अंडर, अंठावन, तो वीडियो यदि पसंद आए, तो लाइक अवश्य करेंगे, शेयर करेंगे, दोस्तों के बीच, शेयरे देखे, चौबिस नम्मर का कुश्य है, क्या करा है, एक साइकल, पांच हजार चकर में, 11 किलो मिटर की दूरी तैक करती है, तो पहिये का व्यास क्याद करेंगे, तो सबसे पहले दिखेगा इन्हीं एक सैकल पांच जाज चक्र में 11 किलोमेटर चलती है तो इसलिए एक चक्र में कितनी दूरी तैकी के दूरी तो क्या हो जाएगा इसका फर्मूला होगा कुल दूरी बटे चक्र की संख्या बटे क्या हो जगा चक्र की संख्या चक्र की संख्या अब दिखो भागो कुल दूरी कितना है 11 किलोमीटर अब बटे चक्कर कितने है पाँच हजार बटे क्या कर दिए पाँच हजार कर दिए पाँच हजार अब दिखीगा तो चुकि एक किलो मीटर बराबर क्या होता है एक हजार मीटर हम जानते हैं कि एक किलो मीटर बराबर एक हजार मीटर होता है ना तो अब यहां दिखीगा इसलिए यानि एक ग्यारा किलो मिटर है तो एक ग्यारा गुना एक हजार मीटर होगा अब बटे क्या है पांच हजार बटे क्या है पांच हजार ध्यान देजी का पांच हजार अब देखिए यह जीरो यह जीरो कट गया यह जीरो यह जीरो कट गया यह जीरो यह जीरो कट गया तो बराबर सकता है तो चुकूघ आप देखो eight yeah गुणा 10 cm निएनम में को 20-25 आपक तो तो आप देखो, 11 व्या magnificाश यह इसका मतल Mozart 220 cm अर्थात यानि जो एक चक्कर में दूरी ते करती है, वह 220 cm, तो एक चक्कर में जो पहिया घूमेगी तो वह परीधी के बराबर सी परीधी को Mr. बिरत की परिधी यहने पहिये की परिधी तो परिधी जो हो गया आपका एक चक्र में तैकी गई दूरी तो आकिप परिधी कितना निकल गया 220 cm तो परिधी का जो सुत्र होता है 2 pi r 2 pi r अब बराबर कितना है देखिए 220 cm 220 cm परिधी आपका कितना निकल गया है 220 अब दिखीगा 2 pi r कोई दिक्कत तो नहीं आप लोगों को दिखिए चलिए अब दिखिए ध्यान दिजिएगा 2 into pi pi का मान होता है 22 वटे 7 गुने r बराबर क्या हो गया 220 cm 220 cm अब देखिए 22 दूनी क्या हो गया 44 22 दूनी 44 सदीज लिए आर बट शाथ तो अरे वराबर कितना हो गया 35 सेंटिमीटर हमको क्या निकाहल करा अठों टो बिएस अठीज निकला है तो पैइटीज सेंटिमीटर तो पैइटाश दूनी सत्तर यानि सतर सेंटीमीटर अर्थात इसकी जो पहिये की ब्यास जो निकल गई वह क्या निकल गई सतर सेंटीमीटर समझ में आई आई आप लोगों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुए होगी चली दिखे करें 25 नमबर एक विरित के चतुर थांस का छेतर फल ग्याद करें जिसकी परीधी चवाली सेंटीमीटर है तो आप लोग ध्यांदी जेगा सभी विद्यारती तो परीधी कितनी है चवाली सेंटीमीटर तो परीधी परीधी बराबर कितना दिया है चवाली सेंटीमीटर अब दिखीगा तो परीधी का जो सुत्र होता है टू पाई आर बराबर कितना हच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् सब्सक्राइब तो देखे यह बृत हुआ ना ये विरित होता है तो चतुर्थांस का छेतरफल इसका मतलब यानि यह यह जो भाग है यहां से यहां एक भाग इसका चतुर्थांस का लगता है तो इसलिए इसका छेतरफल निकाले करता है किसका निकाले करता है देखे एक भाग का छेतरफल इसका मतलब चतुर्थांस का चतुर्थांस का आप देंगे तो चतुर्थांस का छेत्रफल हो गया तो इसलिए चतुर्थांस का छेत्रफल विरित के चतुर्थांस का छेत्रफल चतुर्थांस का छेत्रफल का छेत्रफल बराबर एक वटे चार गुने पाई आर इसक्वाइर एक वटे चार गुने पाई रिसक्वाइर तो डेखे एक और चार गुनेल मों 22 वते सात, अग और के सब्सक्राइब कि इसका मतलब सेंचिमेटर और गुनी क्या हो, साथ सेंटिमेटर , गुनेल, कि ज्यां दिजेगा 21 17 17 27 सब कर किसा गर बड़ी कहा हो गया दो से भाग देगा तो icon 38,5 संटी BC सब बड़ा 28,5 संटी मिटर स्कार एंसर अर्फन देखे में चली δे नेक्ष्ट Nord देखिए 26 तमर का कोश्चन क्या कर रहा है कि दो समरूप त्रिवुच के छेतर फल 36 cm एवं 81 cm स्क्वार है यदि पहले त्रिवुच की उचाई 14-08 cm हूँ तो दूसरे त्रिवुच की संगत उचाई ग्याद करें तो इसका मतलब पहले त्रिवुच का जो छेतर फल दिया 36 cm स् स्क्वार पहले कि जो उचाई है 14-08 cm स्क्वार दूसरे की दिया निकाले कर रहा है तो हम जानते हैं कि समरूप तिरभुज का छेतर फलों का अनुपात उसके संगत उचाई के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है इसका मतलब क्या होगा कि एवन यानि एवन बटे a m गाइसक्वार a m का स्कॉर बटे क्या हो जाएगा dn का स्कॉर दीवन गाइसक्वार जाएब ढटे क्या होजगा dn क स्कॉर अब दिखे अब डेसको अबषन कर लगा है शाग 23 अब देखिए बटे डीन का मान कितना है कुछ नहीं तो बटे डीन का स्कॉर करती है अब देखिए भागों यहां पर धियान दिजिएगा यह 36 है तो आप यहां पर देखिए गा अब दोनों पर एक बार करके स्कॉर कर दीन का स्कॉर कर दिए अब जाएगा तुम ना हो रहा है समझे कि ना तो इसका मतलब ध्यान दीजिएगा सभी विद्यारती क्या हो जाएगा यहां देखिए छोब नो क्या बच गया चोब दे नो बरावर चार दसमल वह आठ सेंटीमीटर बटे डीन बटे क्या बच गया डीन अब यहां पर देखिए गा 8 शक 48 तो 0.8 बार में कट गया किन दीखे 8 शक 48 यहनि एक बटे नो बरावर 0.8 बटे डीन तो डीन गुना एक क्या हो गया? एक बटे नो बराबर जीरो पॉइंट आट विटे डीन गुना एक तो डीन हो गया अब देखे नो अठी पहत्तर इसका मतलब साथ दस मुलब तो सेंटीमेटर इसका मतलब दूसरे भुजात की दूसरे तिर्वुष की जो संगत उचाही निकली साथ दस मुलब तो और आप लोगों को बताएं को प्रावलम तो नहीं हो रहे है ना है दिखे कारा इस संग्र कोशन कता एक चार साथ डॉट डॉट के अठारव पान्याद करें इसमें दिए बराबर क्या है दिखे एक रभर क्या है अ एक तो डी बराबर क्या होता है 77 रॉट्थी टू माइनस तो देखे टी 2 कमान कितना है चार іб 1 कितना है बरढबर 3 तो देखे डी का मेल्गी कितना निकल गया अब ज užिसमें का मेल्य क्या अठार है आशługर है टी , यह अर्थ तो अब ज Initiates, कि फीसने तो सतरा गुना तीन करो सतर तिया एक आवन और एक इतना हो गया अथारवा पद जो हुआ बावन हो गया अथारवा पद क्या हो गया बावन हो गया समझ में आ रही है आप लोग को कि देखें है क्या कर रहा हैं तो सबसे पएले समीकम क्या और एकस इसकॉयर मयनस फो क्वर्श चॉक बरावर जीडर निखान X Sqa के साथ जो नहीं नहीं था A, B वरावर कितना है, दिखें, माइनस 4, और C वरावर क्या है 2, तो अब देखें, बीवेचे को D से सुचित क्या जाता है, तो D वरावर क्या होता है, B Sqa minus 4 A C, तो अब देखें, B का वेलू क्या है, minus 4, तो minus 4 का all square, फिर minus 4 into A, A का वेलू क्य प्रेश को वटाईगी, तो minus क्या होगे, 24 होगे, तो यह क्या होगे, दिखेंगा, minus 24 होगे, इसका यानि बीवेचे का जो मान होगे, minus 24 होगे, तो यह मूल जो है, कालपनिक होगे, इसके कोई हल नहीं होगे, तो क्योंकि D is less than 0 minus 24 होगे, शमझ में आई आई आप लोग को, चली, next question, देखें, क्या करा है, x square बराबर 9 का हल समुच्छे लिखें, तो यह देखें, x square बराबर क्या है, no, to square जब हटेगा, इधर क्या चल जाएगा, root चल जाएगा, तो root अंडर 9, root के आगे क्या होता है, plus और minus 2 होता है, तो x बराबर जो हो जाएगा, 9 का बर्मूल क्या होगा, plus minus 3, तो इसका मतलब होगे, x बराबर जो होगे, एक बर प्लस 3, और x बर एक बर जो होगे, minus 3, इन x बर तीन और minus 3, एंसर हो गया, चली, next question, देखें, क्या करा ह किसी चक्रिया, चत्रभुज के आमने सामने के कोनों का अनुपाद 4, अनुपाद 5 है, तो कोन ग्याद करें, तो दिखवा हूँ, 4 अनुपाद 5 है, तो याद रखना, इसका मतलब आमने सामने, मालो यह और यह आमने सामने, इसका मतलब कौन A, अनुपाद कौन C, बराबर क एक यह चार नूपातः तो कौन एबटे चार बराबर 기 tavalla कि मान दो चुछ पिनिए स्वहाद स्वहासुटार कि नहीं इसली है क्शुथ ऑनूपात हैं क्भीष का मुन कमान कि इस खैकी घृद चार वॉकॉन सी जो होगा क्वीषे गवाधTE denkने बदाएं म Vocês कुणuों का यूगफल एक्सवासी डिग्री होता है यूप Ho बनाबर कितना होगा एक्सवासी डिग्री तो अब कोण यूप का मान कितना है चार के कौन सी का मान कितना है पाँच grocery बराबर कितना हो गया 180 डिग्री बराबर कितना हो गया 180 डिग्री बराबर कितना हो गया 180 डिग्री बराबर कितना हो गया 180 तो के कमान कितना हो गया के बराबर हो गया 20 डिग्री के बराबर कितना हो गया 20 डिग्री अब हमको कौन ए और कौन सी निकालने कर रहा है सैंपू कॉन निकालने करा तो कॉन वराबर कैसे चार के तो चार के इसका मतलब 4 गुना के तो 20 तब 20 के Assi यहांने approximately निकल गया 80जे को नेक अमान कि तर磁ल 가ंचो इन इक सो डिकरी कुन सी कमान कि अंगा एकस अर्फार यानि इसका भेल्य हो गया 80ज और इसका फेलियो फच्लयों गया खेल जोघ्री अभिजमत कुंत जोड़ु तो गजोड़ में किने आज की क्लास में यहीं तक वीडियो कैसा लगा कोमेंट अवश्च करेंगे ठैंक्स पर वाचिंग और वीडियो को लाइक करेंगे दोस्तों के वीच सेयर करेंगे